नमस्कार, इस वीडियो में हम डिटेल के साथ कवर करेंगे युवा कबड्डी सीरीज महाराष्ट्र का पहला क्वालिफायर जो खेला जाएगा नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट और सांगली डिस्ट्रिक्ट के बीच में। रिसेंट फॉर्म, प्लेयर पोजीशन और स्टार्टिंग सेवन के साथ बनाएंगे आपके लिए दोस्तों एक शानदार विनिंग टीम। तो इससे पहले दोनों टीमों ने इस श्रृंखला में बारह मार्च को उनतीस नंबर मैच खेला, सॉरी तीस नंबर मैच खेला था, जो कि सत्तीस और इकतीस के ऊपर समाप्त हुआ था। ठीक है, लास्ट तो हेड टू हेड रहा था वो वॉन किया था नंदुरगढ़ डिस्ट्रिक्ट की टीम ने, टीम ने, जिसके चलते थोड़ा सा हाई कॉन्फिडेंस के साथ ये टीम आपको खेलती नजर आएगी। सांगली डिस्ट्रिक्ट और नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट में अगर देखें तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है, तो अनुमान लगाना काफी ज्यादा भाई मुश्किल हो जाएगा कौन सी टीम आज विन करेगी, बट स्टैट्स आपके सामने है जिसके चलते आप खुद से एक बेहतरीन टीम क्रिएट कर पाएंगे। सांगली डिस्ट्रिक्ट रेड में लास्ट टाइम भी काफी ज्यादा अच्छा खेली थी। इस टीम ने भाई अब तक पांच सौ चौतालीस रेडें टोटल की हैं, दो सौ छिहत्तर रेड इसका सक्सेसफुल जा रहा है और अठाहठ प्रतिशत का रेड स्ट्राइक रेट है इसके पास। ठीक है, काफी ज्यादा बढ़िया टीम है। अगर जे टीम की तरफ से दस रेड होती है तो ये सात सक्सेसफुल करेगी। इसी के साथ अगर डिफेंस में देखें तो अब तक भाई तीन सौ सतासी टैकल इसने टोटल की है, एक सौ सोलह टैकल इसकी सक्सेसफुल जा रही है और इसके पास है तीस प्रतिशत का टैकल स्ट्राइक रेट। इस टीम के पास आपको रेडर ज्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेंगे। और वही अगर पॉइंट टेबल पर नजर डालें, अब तक चौदह मैच खेले हैं इसने, एक मैच ड्रॉ खेल रही है, आठ विनिंग कर रही है और पांच मैच इसका लॉस आ रहा है। इसी के साथ अगर नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट जो कि लास्ट हेड टू हेड में विनिंग हुई थी भाई, ठीक है, पांच पॉइंट के साथ इसने मैच विन किया था और इसके पास भी है इक्यावन प्रतिशत का रेड स्ट्राइक रेट और तैंतीस प्रतिशत का सक्सेस टैक, सक्सेसफुल टैकल कर रही है। ठीक है, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टीम है भाई, इसको भी हल्के में मत लीजिएगा। ये आपको एवरेज टीम देखने को मिलेगी दोनों तरफ से। और मैच का बात करें, चौदह मैचेस खेले हैं, छह विन कर रही है और आठ मैच इसका लॉस में जा रहा है। तो अगर आज आप खेलने वाले हैं भाई हेड टू हेड और एसएल के लिए तो आपको डबल सैटरडे खेलना है और ग्रैंड लीग के लिए मैं बोलूंगा कि ज्यादातर आपको डबल सैटरडे खेलना है। और अगर आप ज्यादा टीमें बनाएंगे, थोड़ी सी रिस्की टीमें बनाएंगे तो नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट के पक्ष में एक दो टीमें आप ज्यादा क्रिएट कर सकते हैं। तो इसी के साथ अगर आज का एक्सपेक्टेड स्टार्टिंग सेवन देखें तो सांगली डिस्ट्रिक्ट के लिए भाई कौन खेलने आएगा, ताकाराम गुंजे खेलेंगे, बिल्कुल सेंटर में डिफेंस करेंगे, आप बैकमोड खेलते नजर आएंगे, मनोज पवार खेलेंगे लेफ्ट इन के ऊपर, ओमकार राठौर खेलने वाले हैं कॉर्नर के ऊपर लेफ्ट साइड से। और राइट साइड का बात करें तो यहां से नौसर डिसाइड बिल्कुल कॉर्नर पर होंगे, मयंक पाटिल जे राइट इन पर खेलेंगे, सिकंदर नदाफ जे आपको राइट के कवर पर खेलते नजर आएंगे। ठीक है, इन्हें किसी ना किसी के साथ रिप्लेस किया जा सकता है क्योंकि सिकंदर नदाफ थोड़े से डाउटफुल रहेंगे आज के मैच के लिए। मुझे लगता है बाकी आपको सेम स्टार्टिंग सेवन देखने को मिल जाएगी। अगर इन्हें रिप्लेस किया जाता है तो जो प्लेयर इन होगा इनकी जगह पर वो यहीं पर खेलेगा भाई। तो यहां से अगर बात करें रेडर के बारे में तो राइट साइड से मनिक पाटिल जे भाई रेड करने वाले हैं और लेफ्ट से मनोज पवार करेंगे। ठीक है, इसके साथ ताकाराम गुंजे जो न्यूट्रल होकर खेलते हैं तो कभी जे भाई लेफ्ट से रेड कर लेते हैं, कभी राइट से कर लेते हैं, जो दोनों साइड से रेड कर लेते हैं। तो दोस्तों इस टीम के जो स्ट्रॉन्ग प्लेयर आपको देखने को मिलेंगे जो अव्वल दर्जे के प्लेयर हैं भाई, जिनको आपको हर हर में लेना है। उनमें मनोज पवार आ रहे हैं, सत्तर प्रतिशत का रेट का स्ट्राइक रेट आ रहा है, लेफ्ट साइड से काफी अच्छी रेड कर लेते हैं, ठीक है। इनके बाद आकाराम गोंजे जे डिफेंस में भी कभी कभी हाथ आजमा लेते हैं, वैसे रेड इनका काफी ज्यादा बढ़िया है, दस में से छह रेड इनका सक्सेसफुल जा रहा है, बासठ प्रतिशत का इनके पास रेड स्ट्राइक रेट है। डिफेंस में टैकल कर रहे हैं भाई चौबीस प्रतिशत का, ठीक है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट बनेंगे। इनके बाद नौसर डिसाइड एक एवरेज प्लेयर है, नब्बे टोटल टैकल किए हैं इन्होंने, जिसमें सत्तीस टैकल इनका सक्सेसफुल जा रहा है और ढाई की स्ट्राइक रेट के साथ पर टैकल पर मैच, ठीक है, खेलते आपको नजर आएंगे। अठतीस प्रतिशत का इनके पास टैकल स्ट्राइक रेट है, जो ओमकार राठौर के मुकाबले में थोड़ा सा बढ़िया है, ठीक है। ओमकार वैसे ट्राइबल प्लेयर होंगे आपके पास, लेफ्ट कॉर्नर पर खेलते हैं, बट इनकी जगह पर जो ज्यादा बढ़िया प्लेयर रहेंगे वो नौसर डिसाइड होंगे, ठीक है। तो नौसर एक अच्छा ऑप्शन होगा आपके पास। इसी के साथ मनिक पाटिल भाई, ये भी काफी बढ़िया प्लेयर है, हल्के में मत लीजिएगा, राइट साइड से रेड करने वाले हैं, तो ये ट्राइबल प्लेयर होंगे आपके लिए, ठीक है। इनका अगर अच्छा परफॉर्मेंस हो जाता है तो आपको वन साइड आप खेल पाएंगे। इस टीम का जो कवर है भाई दोनों साइड से वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, ठीक है। और सिकंदर नदाफ और बैगमोड से दोनों ही रिस्की प्लेयर है, चाहो तो आप दोनों को ड्रॉप करते हुए खेल सकते हैं, अगर दोनों में से किसी एक को ट्राई करेंगे तो थोड़ा सा रिस्की टीम आपका बन जाएगा। वैसे दोनों को सेम टीम में ट्राई मत कीजिएगा। और बाकी की बातें बात में करते हैं यहाँ से टीम बनाते टाइम। और अभी बात करेंगे नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट के बारे में। जे टीम भाई विठुल सिंधे जे खेलेंगे यहाँ से बिल्कुल मिडल में खेलेंगे, कभी कभार जे भाई यहाँ से राइट कवर पर भी खेल लेते हैं, ठीक है। जे दोनों पोजीशन पर खेल लेते हैं। सागर गबाड़े खेलते नजर आएंगे, सुशांत शिंदे खेलेंगे, काफी बढ़िया खेले हैं। ओनकार गाड़े खेलते नजर आएंगे, जे बिल्कुल आपको कॉर्नर पर खेलते नजर आएंगे। दादा साहेब राउत खेलेंगे राइट इन के ऊपर, सच्चे शिंदे जे राइट कॉर्नर के ऊपर खेलने वाले हैं। वरुण खडाले जे भाई राइट के कवर पर खेलेंगे, ठीक है। इस साइड से जो प्लेयर रिप्लेस हो सकते हैं यहाँ से वरुण हो सकते हैं और साचिद शिंदे हो सकते हैं। इनकी जगह पर साचिद की जगह पर हो सकता है सौकर राठौर को मौका मिल जाए और वरुण की जगह पर सचिन उमरादंड खेल सकते हैं। ये दोनों चेंजेस भाई डेफिनेटली हो सकते हैं। सुशांत शिंदे को रिप्लेस नहीं किया जाएगा क्योंकि ये ठीक ठाक बढ़िया खेल लेते हैं, तो मुझे लगता है इनको रिप्लेस नहीं किया जाएगा। तो ये दोनों प्लेयर रिप्लेस हो सकते हैं, तो जिसकी जगह पर जो प्लेयर खेलेगा वो उसी की पोजीशन पर आपको खेलता नजर आएगा। तो बात करें अगर रेडर के बारे में तो इस साइड से आपको भाई ज्यादा रेड होती नजर आएंगी, ठीक है। ये साइड से ज्यादा रेड करेंगी क्योंकि वरुण भी रेड कर लेते हैं, दादा साहब राउत भी रेड कर लेते हैं। ये टीम ज्यादा रेड वैसे भी कर लेती है, तो ये टीम ज्यादा रेड भी करेगी और राइट साइड से इसके ज्यादा रेड होंगी। तो दादा साहब राउत ये राइट साइड से रेड करेंगे, लेफ्ट से सुशांत शिंदे कर रहे हैं, वरुण भाई ये भी राइट साइड से रेड करते हैं, ठीक है। इसके बाद बिट्ठुल आ रहे हैं, ये रेड कभी कभार कर लेते हैं, वैसे इस टूर्नामेंट में ज्यादा रेड्स इनकी तरफ से देखने को नहीं मिली है, बट एक्स्ट्रा में कभी कभार रेड आपको अच्छी करते नजर आ जाते हैं। और ये पोजीशन जहां भी चेंज हो सकती हैं, वरुण अगर सेंटर में जाएंगे तो विठुल शिंदे खेलने आएंगे भाई राइट कवर के ऊपर, क्योंकि विठुल शिंदे पहले कवर पर ही खेला करते थे, तो लास्ट में हमने देखा था कि जी बिल्कुल सेंटर में डिफेंस करने के लिए आए थे। यहाँ से अगर इस टीम के बारे में बात करें तो भाई स्टैट्स में अगर देखें तो इस टीम में ऑनकार काफी बढ़िया प्लेयर है, इनका एवरेज आपको टैकल दो या तीन का देखने को मिल जाएगा, पुशिंग ऑल और भी ज्यादा बढ़िया है। इनके बाद दादा साहब राउत है जिनके राइट के मेन रेडर है भाई, इनको भी आपको बिल्कुल मिस नहीं करना है। विठुल शिंदे पैंतीस प्रतिशत का टैकल स्ट्राइक रेट है, रेड में सफलता नहीं है बट डिफेंस में ये भी काफी अच्छे हैं। वरुण आ रहे हैं भाई, ये दोनों काफी अच्छा कर लेते हैं। छप्पन प्रतिशत का रेड का स्ट्राइक रेट है और डिफेंस में अठतीस प्रतिशत का रेड का स्ट्राइक रेट, मतलब इनका जो राइट का साइड है भाई ये आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहो तो यहां से ऊपर के तीन प्लेयर लगा सकते हैं, चाहो तो चारों को लगा सकते हैं। तो लेफ्ट से देखें तो ओनकार थोड़े से बेहतरीन प्लेयर आपको नजर आएंगे। सुशांत शिंदे एक एवरेज प्लेयर हैं भाई, ठीक है, ये अगर अच्छा खेलते हैं तो आपको रैंक करने का मौका मिल जाएगा। तो ट्राइबल प्लेयर होंगे, ग्रैंड लीग के लिए आप ज्यादा प्रेफरेंस रख सकते हैं इनके बारे में। सागर थोड़े से भाई रिस्की जाएंगे आज के मैच के लिए, तो अगर आप ज्यादा डिफेंडर अपनी टीम में रखते हैं तो आप इनको मौका दे सकते हैं, वरना इनको आप ड्रॉप करते हुए भी खेल लीजिएगा आज का मुकाबला। तो भाई अभी बात करेंगे हम विनिंग टीम के बारे में। चलिए सीधा ले चलता हूं आपको एप्लीकेशन के ऊपर। तो दोस्तों आज के मैच में आपको मैं डेफिनेटली बता दूं कि पहला क्वालिफाई रहेगा, आपको स्टार्टिंग सेवन में चेंजेस देखने को मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि बड़े प्लेयर आपको विकास महाजन खेलते हुए नजर आएंगे और इसके बाद सचिन उमराडन खेल सकते हैं। जो दोनों भाई यहां से आपके लिए आ, मुझे लगता है दोनों में से एक तो पक्का खेलेगा, ठीक है। तब का टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगा क्योंकि आफ्टर लाइनअप बहुत ज्यादा चेंजेस कर दिए जाते हैं। तो आज का अगर प्रेडिक्ट टीम के बारे में बात करें तो यहाँ से मैं डबल साइडेड खेला हूँ, इसमें नौ से डिसाइड आ रहे हैं जो कि भाई बिल्कुल राइट कॉर्नर पर खेलते हैं, काफी अच्छे हैं, मेन डिफेंडर के तौर पर गिने जाएंगे। और विठुल सेंदे ये बिल्कुल मिडल में डिफेंस करते हैं, आपको मालूम है कवर पर भी कर सकते हैं, राइट कवर पर भी कर सकते हैं, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। ज्यादा डिफेंडर हम ट्राई नहीं करेंगे क्योंकि भाई दोनों टीमें रेड के चलते बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और अंडर का बात करें, दादा साहब राउत आ रहे हैं, ये राइट साइड से रेड कर लेते हैं, काफी बढ़िया प्लेयर हैं। मनिक पाटिल आ रहे हैं, ठीक है, ये भाई इंपॉर्टेंट बनेंगे। शुभम मनिक पाटिल से रेड के चलते थोड़े से बेहतरीन है, आरएटी के खिलाफ काफी बढ़िया खेले थे इन्होंने भाई, चौबीस का रिटच हमें देखने को मिला था, सक्सेसफुल टैकल भी तीन की की थी उस मैच में। तो जब जब ये स्टार्टिंग सेवन में आते हैं काफी अच्छा खेल लेते हैं। और इसी के साथ रेडर में तीन ट्राई करूंगा, जिनमें विठुल यहां से भाई सॉरी विठुल नहीं विशाल खंडाले आ रहे हैं, वरुण विशाल खंडाले जो कि बिल्कुल सेंटर में डिफेंस करते हैं। मनोज पवार खेलेंगे, जे इंपॉर्टेंट है भाई, लेफ्ट साइड के प्लेयर हैं। ताकाराम गुंजे खेलते नजर आएंगे जो कि मेरे बीसी और बनेंगे आज के मैच के लिए, ठीक है। तो अगर आप खेलने वाले हैं भाई ग्रैंड लीग के लिए, ठीक, तो उसमें आप वरुण को ट्राई कर सकते हैं। इसी के साथ ऑलराउंडर में आप यहां से शुभम पटेल को ट्राई कर सकते हैं, दादा साहब राउत को रख सकते हैं। डिफेंस में भाई आपको बिट्ठुल अच्छा विकल्प मिल जाएगा ग्रैंड लीग के लिए। तो अगर आप खेलने वाले हैं भाई एसएल और हेड टू हेड के लिए तो मनोज पवार को आप कैप ट्राई कर सकते हैं, इनके साथ बीसी तुकाराम गुंजे को रख सकते हैं। तो उसे दोनों के साथ आप आसानी के साथ वॉन करेंगे हेड टू हेड एसएल, क्योंकि रेड दोनों टीमों का काफी बढ़िया, डिफेंस उतना अच्छा नहीं है, तो हेड टू हेड एसएल के लिए आपको ज्यादा रेडर बाई रेड सेक्शन से ही ट्राई करने हैं। तो ये होगा दोस्तों आज का हमारा फाइनली प्रेडिक्ट टीम। अगर लाइनअप में चेंजेस नहीं होते हैं तो हम इसी के साथ खेलेंगे आज का मैच। अगर कोई चेंजेस होगा तो भाई फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा।